जूटे सान के परिंदे ज्यादा फरफडाते हैं, बाज की उडान में आवाज नहीं होती नमस्का दोस्तों मैं विनित सिंग दोस्तों कभी अगर बनना हो तो बाज जरूर बनना, लेकिन कभी तोता मत बनना तोता बोलता तो बहुत है, लेकिन ज़्यादा उचाई तक नहीं उड़ सकता है बाज बोलता बहुत कम है, लेकिन सवसे उचाई पर उड़ता है और बाकी पक्षियों का राजा होता है एक बाज आज मैं आपको पांच ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा, जो की हर एक इंसान को बाज से सीखना चाहिए और लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन पांच पॉइंट में तो चलिए नमबर वन, बाज की तरह अकेला चलना सीखो दोस्तो बाज अकेला उड़ता है और बाकी पक्षियों के मुकाबले सबसे उचाई पर उड़ता है बाज अकेला उड़ेगा लेकिन कभी भी चिडिया और छोटी मोटी पक्षियों के साथ नहीं उड़ेगा बाज हमेशा या तो बाज के साथ उड़ता है या फिर अकेला उड़ता है इससे हमें ये सीख मिलती है कि छोटी सोचवालों से दूरी बना कर रहे हैं और अकेले रहो क्योंकि यही वो समय है जब खुद को जहनने का असली मौका मिलता है नमबर दो बाज की तरह अपने लक्ष पर फोकस करो ध्यान दो दोस्तों बाज का विजन बहुत ज्यादा क्लियर होता है और बहुत ज्यादा श्ट्रोंग होता है बाज अपने सिकार को पांच किलुमेटर दूर से ही देख लेता है और जब एक बार उसे अपना लक्ष दिख जाता है तो फिर उसके बाद रास्ते में चाहें कितनी भी मुश्क्लिक क्यों ना आए वो अपने लक्ष को हासिल करके ही दम लेता है उससे भी एक बहुत बड़ी सीख हमें मिलती है कि अपना विजन क्लियर रखो और उसे हासिल करने में फिर चाहें कितनी भी मुश्क्लिक क्यों ना आए पीछे मत हटो उस बाज की तरह नमर तीन बाज कभी भी मरे हुई चीजों को नहीं खाता है दोस्तों बाज कभी भी मरे हुए जनौरों को नहीं खाता है वह हमेशा जिन्दा सिकार करता है और इससे हमें ये सीख मिलती है कि ये जो हमारा पाश्ट है वो मर चुका है तो अपने उस मरे हुए थौर्ट्स पर ध्यान मत दो अपने आने वाली ताजी फ्रेस जिंजगी में ध्यान लगाओ हमारा पाश्ट की पुरानी यादे जो आपको तंग करती है उन्हें वही रहने दो जहां उनकी जगह है और आप पाश्ट की जगह को बरतमान में जगह मत दो क्योंकि अगर एक बार आपका पाश्ट आपके प्रेजेंट में आ गया तो आपका पाश्ट कभी भी प्रेजेंट में नहीं रहने देगा आपको आपने महसूस भी क्या होगा दोस्तों पाश्ट में आपके साथ कितना भी बुरा क्यों नहीं हुआ हो वो सब यादे और थौर्स मर चुके हैं और उस बाज की तरह बनो जो कभी भी मरी हुई चीजे को नहीं खाता दोस्तों जब आंधी तुफ़ान आती है तो बाज बहुत ज़्यादा एकसाइटेड हो जाता है जब बारिस होती है तो सारे पक्षी छीप कर बैठ जाते हैं लेकिन एक बाज को बहुत ज़्यादा मजा आता है जब तेज होआए चलती है तो बाज उन होआओ के साहरे और तेजी से उपर की और उड़ता है और उपर उड़ते उड़ते इतना उपर उड़ जाता है कि बादलो से भी उपर पहुँच जाता है और हम शब को इससे एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि मुसीबत में भी मजा ढूंड़ो दोस्तो नेपोलियल हिल्स ने एक बार कहा था कि हर बड़ी चुनावती अपने साथ एक बहुत बड़ा आउसर लेकर आती है तो उस बाज की तरह आप भी अपने आउसर को पहचान लो और जिस दिन उन आउसरों को पहचान लिया फिर सारी मुस्किले आपके नीचे होंगे और आप उन मुस्किलों के उपर होंगे नमर फाइव कमफर्ट जोन से बाहर निकलो दोस्तों बाज अपने घोसले से सौफ्ट घास को हमेशा निकाल कर ठेक देता है ताकि बाज का जो बच्चा होता है वो उसमें कमफर्टेबल ना हो सके क्योंकि अगर वो घोसले में कमफर्टेबल हो गया तो वही रहना ज्यादा पशंद करेगा लेकिन बाज ऐसा कभी होने नहीं देता बाज एक पक्षी है और उसे भी एक बाद पता है कि कमफर्ट जोन में कभी ग्रोथ नहीं होता दोस्तों लेकिन हम तो इंसान है न और इंसान होने के बावजूद कई सारे लोग इस बात को समझते ही नहीं है आप जितना ज़्यादा कमफर्ट जोन में रहोगे आपकी लाइफ आने वाले टाइम में उतनी ही अनकमफर्टेबल हो जाएगी दोस्तों मुझे पूरी उमीद है कि मेरे द्वारा बताए गए बाज के इन पांच लेशन से आपको कुछ न कुछ जरूर सीखने को मिली होगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको कौन सी सीख सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और अपने दोस्तों के साथ सेयर करना मत भूलिएगा धन्यवाद